नेटवोर 15 पर आप देख रहे हैं सफल जाएके का हम उतर BeiDash के एतिहासिक शहर मेरट में हैं और आप तक पुछारा है मेरट के खास जाएके पिछले काफी सारे эпिसोड्स में हमने पुराइ系 मेरट जाएके आप तक पहुछा है इस एपिसोड्स में हम आप तक पहुछाएंगे उसके लावा sweets shop हैं की पूरी complete range है sweets की केक्स हैं, pastries हैं के पास South Indian food हैं का उसके लावा इनके पास North Indian food की काफी सारी varieties है Chinese का पूरा complete Chinese cuisine है याँ पर आए हम देखते हैं Merit के The Host में कैसे जाएक हैं मेरे साथ है Saurav Malvia, The Host के General Manager आए हम Saurav से बात करते हैं जानते हैं जगा के खासित के बारे में Saurav मुझे सबसे पहले तो बता है यह जो concept था The Host का, यह कहां से डेवलप हुआ और किसने इसको डेवलप किया और कैसे आपने एक्जिक्यूट किया इसको So that यह ऐसी exclusive outlet आपका Merit के अंदर है जो मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि Merit जैसे छोटे शहर में ऐसा exclusive outlet हो सकता है जहां पर आपको स्वीट से लेके North Indian, South Indian, Chinese हर तरह का फूड यहां पर आपके पास अवेलेबिल है सर वकुल गोहल जो हमारे मैंनिंग डारेक्टर है जहां जॉइन करने से पहले उन्होंने मेरे साथ एक मीटिंग और्गनाइस करी उनका कहना था कि सौरब एक ऐसा कॉंसेट लाना है अमें मेरेट के अंदर Under one roof गैस सफर ना करे सब चीज़ों से उसी आउटलेट का अविलेबिल्टी मिल जाए Under one roof उसको सब कुछ मिल जाए अगर उसको चाट खाने का मनने तो चाट भी महीं पर मिल जाए अगर कोई पार्टी ऑगनाइस करना चाहता है इसकी आपकी कैपैसिटी कितनी है इसकी कैपैसिटी हमेरी 150 प्लस है नहीं हम 200 गैजरिंग इन आउट के साथ प्रॉपरली कर सकते है तो यूजरी लोग यहाँ पर रिंग सेरिमनी जवारा करते होंगे छोड़े मुड़े फंक्शन से वहाँ पर कर सकते हैं अफकोस अफकोस सारी फंक्शन सो और्गनाइज कर सकते हैं 200 के गैदरिंग के अबब जो भी गैदरिंग होती है उसके लिए हमने अपनी आउटडोर कैटरिंग भी स्टार्ट करी हुई है मेरे साथ है हीरा स्वीट के मैनेजर अरुन कुमार जिस तरह का हमार हीरा स्वीट का कॉंसेप्ट है यह मल्टी कुजिन रेस्टोंट है जहां पर आपको चार्ट से लेगे स्नैक्स स्वीट्स इंपोरेट चोकलेट्स ड्राइफ फूट्स बेस से बेस्ट गिफ्ट हैंपर भाजी बोक्स सब कुछ आपको एक ही जगे मिल जाएगा और जो मौनिंग में जो मर बेकफास्ट का मैन्यू है वह बहुत रही इस निमर प्राइज है उसको हर वेक्ती अफ़र्ट भी करता है और अच्छी तरह से एंज्वी भी कर सकता है हिर्ट की रेजिटन्स है जो हमारे व्यूर्ण में रहते हैं अगर iau पर सजेस्टी करें ही यह का एक आईटम जरूर टेस्ट करें तो एक आईटम क्या होगा वो एक आइटम अगर चांट को लें तो चांट में ने राज के चोड़ी औरुर हेर एस सुईट की जो बालू शही जो है इसके फूड के अंदर ऐसा क्या बनाते है आप जो जो कि लोग इतना पसंद करते हैं यह हामरे सब कुछ घाना है बेस्टी के फिलेवर इतना अज़ों को लगता है इसलिए बार बार यहां पर आते है तो आपकी स्पेशलीटी है कि आप सारा जो भी फूड बनाते हैं यहां तो आपकी यहां पर कौन से ऐसे आइटम से बहुत सब्सक्राइब हैं सबसे सब्सक्राइब से आइटम सर्थ हमने सुनाता हिंकी राज कचोरी बहुत अच्छी होती है इस वाद मेरे सामने दिखोस्ट की राज कचोरी है मैं इसको टेस्ट करता हूँ और आप तक पहांचाता हूँ इस राज कचोरी का जायका जो ओवराल कॉमिनेशन है स्पाइसेस का बहुत जबर्दास है बहुत बढ़िया हर शेहर की अपनी कुछ खासियत होती है जब आप मेरे ठाएंगे तो यहां पर आपको मटर का चाइट बहुत जबादा पॉपिलर है बहुत लोग यहां मटर के चाइट पसंद करते हैं ले यह फलीवर विनकोल वैसाई ही प्लीवर है जैसे आप डिली ओ डिली का वाज पास के अवह मिलेगा बहुत बढ़िया है हमरे चाप के मुक्लिफ जाएक हैं मेरा चेहर से आप तक पहुँचा है हम देखते हैं दिहोस का यह चाप लेटर इसमे चाप तक आसा जाएक है दो तरह की सोया चाप इसके अंदर, एक तो तंदूरी सोया चाप है और दूसी मलाई सोया चाप है साथ में इसके मिंट सॉस है सोया चाप प्लेटर मेरे शहर में, पहली बार मुझे सिजलर में मिला है ओवरॉल इसका जायका ठीक ठाक है मेरे सामने इसवक्त डाल धाबा है डाल धाबा यहां की बहुत मश्यूर है हमने इससे पहले भी एक डाल धाबा का जायका आपसच पहुंचाया था दिल्ली धाबा से हम देखते हैं शहुर शे Chinese, दाल धाबा का कैसा जायका है उसके अलावा इनकी चाप टकाटक है, साथ में कुछ सपोर्ट सिस्टम्स हैं, सिल्के वाली प्याज है, नॉर्मल प्याज है, खीरा है, नीबू है, हरी मिर्च है, और ब्रेट्स में हमारे पास एक बटन नान है, काफी बड़े साइस का बटन नान है, कि जो दाल धाबा इस वाद आप मेरे हाथ में देख रहा है, बिल्कुल धाबा स्टाइल में बनाई हूँ दाल है, बहुत बढ़िया, चाप का जो स्टार्टर था, उसे में बहुत बढ़ा इंप्रेस नहीं हुआ था, लेकिन जो में पोर्समेंड का चाप का आइटम है, चाप टकाटक ये बहुत उंदा है, जिसे कड़ाई पनीर होता है, उस तरह से बनाया गया इसको, कड़ाई चाप भी हम इसको कह सकते, य इसको के अलावा मेरे सामने इसपाद एक लेट्डू है, बहुत ही बड़े साइस का लेट्डू है, मैं इसको भी टेस करोंगा और आप तक मचाओंगा इसका जायका, देशी गी की बनी वही बालूशाही है, बहुत ही माइल स्वीटनेस है, जबर्दर जायका, आएब हम य रोश, दिहोस्ट के अंदर साग्र्रतना के मैनेजर हैं, मैरेट के अंदर इसकी क्या आतना है? वहारोगरण। शाग्रतना मील उन, इसपलूशी बना हुआ है, आप पूरे लए के सकता है, शान दार अन्टिरियार, फूड, इroeक देए कि लिए चाहिए आप बैले पार्किंग कह लीजे चाहिए आप नीचे उपर तक आप लिफ्ट भी उसका सकते हैं आपके स्टेश भी उसका सकते हैं बेबी चीर्ज यह है और बागी सारी चीज़ा है यार फूद का थो हमारा अलगी कॉंसेप्ट है जैसे हमा साथ इंडियन भी सर्फ क हमारा जो प्लेटर है हमारा तंदूरी प्लेटर है तंदूरी आलू है पनेटिका अचारी पनेटिका ही हमारा हम होट प्लेट में सर्फ करते हैं तो वह हमारा बड़ा फेमस है है जो साघरहता का फैंचाइज़ी है यह बाकि की जितने भी साघरहता है उनसे बहुत मुक्तलिफ है वह दिपेटरेंट हैं बहुत स्पैसियोस हैं इंटिरिज्ट इसका बहुत खुबसूरत है, खासियत इसकी यह है, कि यहाँ पर इनके पास North Indian की complete range है, उसके बाद इनके पास South Indian है, और उसके अलावे इनके पास Chinese cuisine भी है, तो आप North Indian में से या South Indian या Chinese में से कुछ भी order करना जाते हैं, वो यहाँ पर आपको हमेशा available मिलेगा, इनका जो डोसा होता है, 5 feet long डोसा होता है, 5 feet long डोसा, जो के शायद भारत में सबसे बड़ा है, इससे बड़ा है डोसा मैंने अभी तक नहीं देखा, इसवाद मेरे सामने एक रवा ओनिन मसाला डोसा है, मैं इसको टेस्ट करूंगा और आप तक पहुंचाओंगा इसका जायका, दही बड़ा है, जिसक यह दूसरा ओटलेट है, जहां मुझे सिजलर मिला है, शुरुआत करूंगा मैं दही बड़ा से, दही बड़े के हमने बहुत तारीफ सुनी है हापर, दही बड़ा ला जवाब है, बहुत अंदा जायका है इसका, खाचेत इसकी है कि इसके अंदर बुंदी इसमें डाली सबसे खाते हैं, उसके दहस DM होती है, सॉस होता है यह जज़ी बड़ा है सॉस की ज़रूरत है भी यह ज़का कि कैसा जायट है, इसके आढ़ बैच से चाहता हूँ बजे सीख कबाब नज़र आ रहे हैं, स्ट टंदूरी आलो है, उसके अलावा इसमें कुछ ने颠ी का है, है इसके अंदर साथ मैं इसके मिंट सॉस है यूजर ही हम लोग जो तंदूरी फूट के साथ यूज़ करते हैं इस पूरे प्लेटर में तंदूरी अलू का जाय का कमाल का है जो फिलिंग है तंदूरी अलू की बहुत जबर्दास है बहुत अंदर रवा उनियन मसाला डोसा 100% अप तो दे एक्सपेक्टेशन है जैसा कि आप एक सागर रतना में एक्सपेक्ट करते हैं विल्कुल वही जायका है इसका सारे जायकों के अंदर जो हासले मैफिल जायका है वो इनका दही बड़ा है दही बड़ा बहुत यूंदा है जायके के सफर के इस एपिसोड में अभी तक कि लिए इतना है अगले एपिसोड में हम आपको लेकी चलेंगे किसी और food destination पर और आप तक पहुंचाएंगे कुछ और चटपेटे मैज़दार जायके आप देखते पर यह सफर जायके का नेटवर्स 15 पर